नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। Finally topic wise current affair का रिवीजन करने जा रहे हैं स्टार्ट। इसमें subject wise या फिर topic wise या फिर section wise जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट current affair आपको दिए जाएंगे। इसमें क्या कर रहे हैं अभी हम आपको एक एक वीडियो में एक एक सेक्शन कवर करते जाएंगे, ठीक है, और फिर इसका कंप्लीट पापा वीडियो देंगे हम आपको जो 12 जून 2022 की uppsc की प्री परीक्षा है उसके लिए। लेकिन जो उसके आसपास आने वाली परीक्षा है वो लोग भी इसको देख सकते हैं। टोटल current affair पे आपके फोकस है, टोटल मतलब इंडिया का और वर्ल्ड का जितना भी जरूरी current affair है, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट वाला current affair, इसमें हम क्या कर रहे हैं, अप्रैल 2022 के एंड से पहले July 2021 तक का डेटा लेते हुए टोटल उसमें जितना हमने मंथली current affair दिया था उस पूरे डेटा का जो section wise analysis है मोस्ट इंपॉर्टेंट, वो हम आपको topic wise यहाँ पे देने जा रहे हैं। आप लोग इसको पूरा वीडियो को देखिए, कोई भी फीडबैक हो, कोई कमेंट हो, कोई सजेशन हो, तुरंत वीडियो में कमेंट करके बताइए। और वीडियो की अगर आपने लाइक 25,000 हर वीडियो की करते गए तो तुरंत उसकी पीडीएफ यहाँ पे शेयर करते जाएंगे बिल्कुल फ्री में टेलीग्राम चैनल में। देखिए स्टडी फॉर civil services को अगर आप यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे मिलते हैं। लगातार पिक्स का रिवीजन भी करवा रहे हैं यहीं पे। uppsc 2022 pre के लिए लास्ट टाइम के रिवीजन नोट्स भी आप ले सकते हैं, 1250 पेजेस के हैं। इनसे लगातार पिछले 4-5 सालों से हजारों स्टूडेंट सिलेक्ट हो चुके हैं। नोट्स अगर आपको लेने हैं स्टडी फॉर civil services के ऑथेंटिक जेन्युइन, तो सिर्फ ये 3 नंबर है, इन्हीं पे कॉल या whatsapp करिएगा। ये मेरा नंबर है, इस पे whatsapp कर सकते हैं।
हेलो दोस्तों, आप सारे व्यूअर्स का बहुत बहुत स्वागत है। एक बार फिर से defence सेक्शन करेंगे, काफ़ी ज़रूरी इमर्जिंग सेक्शन है ये, जिससे हमारे exam में question जरूर पूछे जाते हैं और uppcs का बहुत फेवरेट सेक्शन भी है। इस साल हुए लगभग सभी पेपर्स में हम देखेंगे defence से सवाल आए हैं, जैसे इसमें भारत सऊदी अरबिया के बीच जो पहला सैन्य अभ्यास हुआ था उसका नाम पूछा है, ठीक है, जो ऑप्शन नंबर ए में है अल मोहद अल हिंदी, ठीक है। Then इसके बाद पेगासस सॉफ्टवेयर जो है ये कहाँ से आया था, ये स्पाईवेयर है, ये आपका इसराइल से आया था। उसके बाद गलवान घाटी में झड़प कब हुई थी, तो काफ़ी पुराना फैक्ट है, हालांकि bpsc के पेपर में पुराने ही सारे question आए थे, तो उसमें से भी ये आपका defence का फैक्ट है। किस फ्रांसीसी कंपनी ने भारत को राफेल लड़ाकू विमानों की आपूर्ति की थी, डसॉल्ट एविएशन। और सबसे पहला बैच कहाँ पर आया था, अंबाला में आया था राफेल का, ये भी हरियाणा pcs ने पूछा था। Then इसके बाद हम देखेंगे आरओ मेंस में रिसेंट में हमसे पूछा है कि सी ड्रैगन में किस प-, जो मतलब कह सकते हैं देश ने पार्टिसिपेट नहीं किया था, क्योंकि इसमें कई सारे देशों ने पार्टिसिपेट किया था, इसमें फिलीपींस ने पार्टिसिपेट नहीं किया था। उसके बाद ये पिनाका और स्मर्च, पिनाका हमारा multi barrel rocket launching system है और स्मर्च जो रशिया का है हम यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये हो गया हमारे क्या हो गए, रॉकेट लॉन्चर सिस्टम्स हो गए, multi barrel rocket launching system हो गया, ऑप्शन नंबर सी। भारत अपना पहला स्पेस फ्लाइट मिशन जो लॉन्च करेगा 2023 में, ठीक है, पहले तो 2022 में होना था लेकिन अब ये होगा 2023 में, इसका नाम हो जाएगा आपका गगनयान। इसके बाद नासा ने अपने कुछ कैंडिडेट्स अनाउंस किए थे कि अमेरिका की तरफ से नासा के आगे के मिशंस में शामिल होंगे, उनमें से एक इंडियन ओरिजिन के पर्सन भी थे, अनिल मेनन जिनका नाम था। तो इसका आंसर हो जाएगा C, is a physician selected by NASA to be an astronaut, option number C. तो हम लोग यहाँ पर देखेंगे सबसे पहले अप्रैल मंथ के defence current affair. 20वां भारत फ्रांस द्विपक्षीय नौसेना अभ्यास वरुण ये हुआ था। अच्छा, इसमें केवल ये ध्यान रखिएगा जब भी हम द्विपक्षीय सैन्य अभ्यासों की या फिर नेवल एक्सरसाइजेस की या फिर एयर बेस्ड एक्सरसाइजेस की बात करेंगे तो उसमें बस ये देखिएगा कि ये अभ्यास का नाम क्या है और ये किस देश के साथ भारत करता है। जैसे अगर वरुण का नाम आएगा तो आपको पता होना चाहिए कि एक नेवल एक्सरसाइज है और हम लोग ये फ्रांस के साथ करते हैं, हम लोग का मतलब भारत, ठीक, वरुण, इतना ही आपको इन्फॉर्मेशन जरूरी है। अभी वेटरनरी ऑफिसर का पेपर हुआ था अभी जस्ट एक दो दिन पहले, उसमें हमसे पूछा कि सशस्त्र बल अभ्यास और प्रतिभागियों में कौन सा सही ढंग से सुमेलित है। तो हमें पता होना चाहिए कि धर्म गार्जियन जो अभ्यास है, सैन्य अभ्यास भारत और जापान करते हैं, बाकी सारे गलत सुमेलित हैं। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा इसमें? धर्म गार्जियन सही हो जाएगा इसमें, ठीक है, धर्म गार्जियन। तो बायलेटरल एक्सरसाइज में क्या ध्यान रखना है कि कौन कौन से देश पार्टिसिपेट करते हैं और एक्सरसाइज का नाम क्या है। कभी कभी ऐसा होता है कि हमारे कुछ नेवी कमांड या फिर आर्मी के यूनिट्स अपनी एक्सरसाइज करते हैं जिसमें किसी देश को नहीं शामिल करते हैं, जैसे कृपाण शक्ति। कृपाण शक्ति एकीकृत अग्नि शक्ति अभ्यास हाल ही में भारतीय सेना की त्रिशक्ति कोर के द्वारा पश्चिम बंगाल के सिलीगुड़ी के पास तिस्ता फायरिंग रेंज में हुआ था। पश्चिम बंगाल में कृपाण शक्ति किसने किया था? भारतीय सेना ने किया था। बस इतना याद रखना है आपको। दस्तलिक हम लोग करते हैं अभ्यास उज्बेकिस्तान के साथ, ठीक है। ये आखिरी कहाँ पे हुआ था? अंतिम संस्करण मार्च 2021 में रानीखेत में आयोजित किया गया था। और ये इस साल का संस्करण कब आयोजित किया गया था? यांगरी, यांगेरिक नाम की जगह पर उज्बेकिस्तान में ही। यानी इसके बाद ये बाली कतन, बाली कतन अभ्यास जो है ताइवान में होना था। बाली कतन में पार्टिसिपेट किया था ताइवान। एक्चुअली ताइवान ने नहीं पार्टिसिपेट किया था इसमें, केवल फिलीपींस ने पार्टिसिपेट किया था, अमेरिका ने पार्टिसिपेट किया था, ठीक है। तो ये अमेरिका और ये फिलीपींस की बायलेटरल एक्सरसाइज थी, ताइवान के पास हुई थी लुजोन रीजन में, आ, ये बालिकतन, ठीक है। देन इसके बाद हमने टैंक रोधी निर्देशित मिसाइल यानी कि anti tank guided missile Helina का सफल परीक्षण किया था। कुछ परीक्षण हमने इसका लद्दाख में किया था और फाइनल टेस्ट यहाँ पर पोखरण में किया था, ठीक है। हेलिना, हेलिना की रेंज कितनी है? हेलिना की रेंज जो है सेवन किलोमीटर्स है, ये तो एक बार देख सकते हैं। ये एक एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है, यानी कि टैंक को उड़ाने में सक्षम है, दुश्मन के टैंक को ये उड़ा सकती है, ठीक है। Anti tank guided missile Helina. Then इसके बाद net net Polrex, net Polrex exercise हमने जो की है ये गोवा में की है, किसने की है? हमारे इंडियन कोस्ट गार्ड ने, ठीक है। ये बायलेटरल एक्सरसाइज नहीं है, ये इंडियन कोस्ट गार्ड के द्वारा की गई एक्सरसाइज है। नेट पॉल रेक्स कहाँ पे भी? गोवा में। आगे है advanced light helicopter M K three, M K three squadron, इसको कमीशन कर दिया गया पोर्ट ब्लेयर में, ठीक है। तो एच एल आप जानते हैं लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर्स बनाता है, उसके कई संस्करण आते हैं, जैसे M K two, M K three जो है आया है और इसको इंडियन कोस्ट गार्ड में शामिल कर दिया गया है। इसके बाद सरमत, सरमत ये मिसाइल का टेस्ट फायर किसने किया था? रशिया ने। ऐसे हमसे पूछेंगे कि सरमत क्या है? सरमत एक इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल है, आईसीबीएम है, और इसका परीक्षण किसने किया है? इसका परीक्षण किया था रशिया ने, ठीक है। तो ये सरमत इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल किसकी है? रशिया की है। उसके बाद स्कॉर्पियन क्लास की पनडुब्बी जो है आखिरी हमारी वागशीर, प्रोजेक्ट 75 के तहत जो छठी और आखिरी पनडुब्बी है वागशीर, उसका जलावतरण किया गया मुंबई में। कभी कभी ये भी पूछ लेते हैं कहाँ पे किया गया, मुंबई में ध्यान रखिएगा। प्रोजेक्ट 75 के अंतर्गत I N S Kalvari, I N S Khanderi, I N S Karanj, I N S Vela को तैनात किया जा चुका है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। प्रोजेक्ट 75 के तहत सबसे पहले कलवरी, फिर खंडेरी, देन इसके बाद करंज, फिर उसके बाद वेला तैनात हो चुके हैं, उसके बाद है यहाँ पर वागशीर। आगे हम देखेंगे यूक्रेन की Neptune missile. Neptune cruise missile बहुत दिन से यूक्रेन ने बना करके इसको रखा हुआ है, दो तीन साल पहले से, लेकिन अभी जो है रशियन हमलों में ये चर्चा में आई थी, ठीक है।
तो रूस के एक जहाज़ मॉस्कोवा पर दो नेपच्यून मिसाइलों से हमला किया था यूक्रेन ने। तो नेपच्यून मिसाइल किसकी है? यूक्रेन की है। देन इसके बाद ऊर्जा प्रवाह नाम से इंडियन कोस्ट गार्ड का जो शिप है, इसका जलावतरण किया गया था भरूच से। भारतीय तटरक्षक बल में शामिल हो गया है आपका ये Indian coast guard ship ICGS Urja Pravah, ICGS Urja Pravah, ये इंडियन कोस्ट गार्ड में शामिल हो चुका है। देन इसके बाद आयरन बीम का सफल परीक्षण किया गया था। इसराइल ने नई लेज़र मिसाइल प्रणाली, रक्षा प्रणाली प्रणाली जो है आयरन बीम, इसका सफलतापूर्वक परीक्षण कर लिया है, ठीक है। ये ड्रोन सहित किसी भी हवाई वस्तु को नष्ट कर सकती है। तो ये आयरन बीम जो है ये एक लेज़र मिसाइल सिस्टम है और किसका है? इसराइल का है। देन इसके बाद पिनाका एम के वन उन्नत multi barrel rocket launcher system, इसका सफल परीक्षण हमने राजस्थान में फिर से किया है, ठीक है। पिनाका भारत का रॉकेट लॉन्चर सिस्टम है और जो स्मर्च है जो हमने आपको बताया, ये हमने technology multi barrel rocket launcher system की रशिया से ली हुई है, ठीक है। देन इसके बाद चेतक हेलीकॉप्टरों द्वारा 60 साल की शानदार सेवा का जश्न मनाया गया था हाकिमपेट तेलंगाना में। चेतक हेलीकॉप्टर्स ने अपनी सर्विस के 60 वर्ष पूरे किए थे, तो इस पर एक सम्मेलन का आयोजन किया था, आ, किया गया था और इसका उद्घाटन किया था रक्षा मंत्री ने हमारे राजनाथ सिंह जी ने। उसके बाद डोगरा रेजिमेंट की दो बटालियनों को थल सेना प्रमुख के द्वारा प्रेसिडेंट कलर्स दिए गए। अब ऐसे तो बहुत सारे बटालियनों को हर बार जो है हर महीने में दो, दो तीन बटालियंस को सम्मानित किया जाता रहता है, तो वो हमारे लिए ज़रूरी नहीं है। हमारे लिए क्या ज़रूरी है? हमारे लिए ज़रूरी है कि ये बटालियन जो है बीस डोगरा और इक्कीस डोगरा बटालियन, इनको सम्मानित कहाँ पे किया गया है? फैज़ाबाद उत्तर प्रदेश में। इस वजह से हमने इसको लिया है। कोई भी यूपी से एसोसिएटेड फैक्ट हमको नहीं छोड़ना है, खास करके अगर रिसेंट तीन चार महीने पहले का कोई भी फैक्ट है और वो उत्तर प्रदेश से वो कंसर्न है तो हमको उसको ज़रूर लेना है अपने करंट अफेयर में। डोगरा रेजिमेंट की दो बटालियन डोगरा 20 डोगरा 21 को सम्मानित किया गया है हमारे थल सेना प्रमुख के द्वारा, कहाँ पर? फैज़ाबाद उत्तर प्रदेश में। इसके बाद भारत किर्गिस्तान संयुक्त विशेष बल अभ्यास, ये हिमाचल प्रदेश में हुआ था, ठीक है। विशेष बल प्रशिक्षण स्कूल बकलोह में आयोजित हुआ था ये, ठीक है। Indo Kyrgyzstan special forces exercise Himachal Pradesh में। देन इसके बाद तीसरी सकारात्मक स्वदेशीकरण सूची आ चुकी है। आपको पता है कि स्वदेशीकरण सूची हम पहले भी जारी कर चुके हैं, मतलब हमारी हाँ डिफेंस जो है पहले भी ये स्वदेशीकरण सूची जारी कर चुकी है। कब कब किया था? एक सूची जारी की गई थी आपकी इकतीस मई दो हज़ार इक्कीस को और एक जारी की गई थी इक्कीस अगस्त दो हज़ार बीस को। पहली सूची में 101 आइटम थे, दूसरी सूची में 108 आइटम थे और अभी जो तीसरी सूची आई इसमें फिर से 101 आइटम है। तो कुल मिलाकर यह है कि जो 310 आइटम हमने जिनकी लिस्ट तैयार की है, क्यों तैयार की है, क्या है ये पॉजिटिव लिस्ट? पॉजिटिव लिस्ट का मतलब है कि हमको डिफेंस में सेल्फ रिलायंस यानी कि जो आत्मनिर्भर भारत का जो सपना है उसको अचीव करना है। वो कैसे अचीव करेंगे कि जितने भी आइटम हमने लिस्ट किए हैं 310 आइटम, तीनों लिस्ट को मिला करके इसको कुल मिला करके भारत में से ही खरीदा जाएगा। भारत के जितने मैन्युफैक्चरर्स हैं, जितने सर्विस प्रोवाइडर्स हैं जो ये डिफेंस के सिस्टम्स या प्लेटफॉर्म्स बनाते हैं, उसको प्रोक्योर किया जाएगा इंडिया से ही, इंडिया बेस्ड कंपनी से, इंडिया बेस्ड स्टार्टअप से, ये कहा गया है। इसको बाहर से नहीं जो है अब प्रोक्योर किया जाएगा। तभी जो है हम आत्मनिर्भर भारत की स्पिरिट को अचीव कर पाएंगे और हमारे यहाँ पर जो डिफेंस स्टार्टअप्स हैं उनको भी बूस्ट कर पाएंगे, ठीक है।
तो इसमें से क्या पूछ सकते हैं? इसमें से पूछ सकते हैं कि पॉजिटिव लिस्ट जो है ये कौन से नंबर की थी? इंडिजनाइज इंडिजनाइजेशन लिस्ट आई थी, ये तीसरे नंबर की थी और इसमें कितने आइटम शामिल थे? 101 आइटम, ठीक, ये है कुल मिलाकर। उसके बाद है बैजयंत पांडा कमेटी। कोई भी कमेटी न्यूज़ में होती है तो उनसे पूछते हैं कि वो किससे एसोसिएटेड एसोसिएटेड है। तो बैजयंत पांडा कमेटी अपॉइंट की गई है एनसीसी यानी कि नेशनल कैडेट कॉर्प्स का कॉम्प्रिहेंसिव रिव्यू करने के लिए और ये देखने के लिए कि एनसीसी कैडर जो है कैसे हमारे नेशन बिल्डिंग में आगे हेल्प कर सकता है और इफेक्टिव तरीके से। तो Baijayant Panda committee is associated with reforms in NCC, national cadet corps corps में रिफॉर्म से या फिर उसका रिव्यू करने से संबंधित है। उसके बाद पॉइजन पिल डिफेंस, एक्चुअली हमने डिफेंस में इस, इसको लिया है लेकिन ये किसी भी तरीके से डिफेंस एसोसिएटेड टर्म नहीं है, थोड़ा सा यहाँ पर कैच है। पॉइजन पिल डिफेंस जो है ये अभी शब्द चर्चा में आया है जब भी ट्विटर आप सुन रहे हैं, ट्विटर का एक्विजिशन किया जा रहा है इलॉन मस्क के द्वारा, बिड भी लगा दी गई थी लेकिन कुछ अभी चीज़ें फाइनल नहीं हो पा रही हैं। तो इसमें पॉइजन पिल डिफेंस का प्रयोग किया गया था। ये एक ऐसी पिल या फिर एक ऐसा मैन्यूवर है जिसमें कंपनी जो है अपने को जो एक्विजिशन करने वाला होता है उसको ज़्यादा पैसे बता देती है अपने शेयर्स का, जिससे वो ना खरीद सके। तो ये एक टैक्टिक है, ये कॉरपोरेट वर्ल्ड में चलने वाला एक टैक्टिक है जिससे कि जिसका कंपनी का एक्विजिशन होने जा रहा होता है वो अपने शेयर्स के दाम जानबूझ करके बढ़ा देते हैं जिससे एक्विजिशन करने वाला कतरा जाए। तो अगर हमसे हमारे एग्जाम में पूछा गया कि poison pill is a term associated with what, तो ये एसोसिएटेड है कॉरपोरेट वर्ल्ड से, ध्यान रखिएगा। स्ट्रेटेजिक डिफेंस से एसोसिएटेड नहीं है, ना ही जियोपॉलिटिक्स से है और ना ही गवर्नेंस से है। मार्च 2022 में देखेंगे सबसे पहले स्लाइनेक्स अभ्यास। स्लाइनेक्स अभ्यास हम लोग करते हैं श्रीलंका के साथ, ठीक है, ये दो स्टेज में हुआ था स्लाइनेक्स। उसके बाद हम लोग वायु शक्ति नाम से अभ्यास करते हैं। वायु शक्ति वैसे तो हम यूक्रेन के साथ करने वाले थे लेकिन यूक्रेन में युद्ध हो गया था तो इसको हमने स्थगित कर दिया था। पहले ये होने वाला था, इंडियन एयरफोर्सेस करने वाली थी राजस्थान में, लेकिन ये वायु शक्ति स्थगित कर दिया गया था। देन इसके बाद सक्षम ब्रह्मोस मिसाइल का सफल परीक्षण, ठीक है, आईएनएस चेन्नई से ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का लंबी दूरी तक जो है सफल परीक्षण किया गया था, ठीक है, ये चेन्नई में किया गया था मार्च में। इसके बाद आईसीजीएस सक्षम को कमीशन कर दिया गया है। ध्यान रखिएगा कि जितने भी हमारे ऑफशोर पेट्रोल वीजल्स हैं, ठीक है, ऑफशोर पेट्रोल वीजल्स में ये हमारा पांचवा जहाज है और आखिरी जहाज है प्रोजेक्ट के तहत। इससे पहले जो कमीशन किए जा चुके हैं, सबसे पहले आईसीजीएस सचेत आया था, आईसीजीएस सुजीत आया था, आईसीजीएस सार्थक जब आया था तो इसके बारे में यूपीपीसीएस ने हमसे पूछा था, यूपी के अन्य एग्जाम्स में भी बहुत पूछा गया था। 2021 में आईसीजीएस सजग आया था, चौथा था, और अब फाइनली आईसीजीएस सक्षम आ गया है। तो ये सभी जो है हमारे ऑफशोर पेट्रोल वीजल्स हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये सभी जहाज क्या हैं, ये ऑफशोर पेट्रोल वीजल्स हैं। उसके बाद संयुक्त सैन्य अभ्यास सीशेल, सीशेल्स के साथ हम लोग अभ्यास करते हैं, इसको लमाइतीय बोलते हैं। लमाइतीय अभ्यास हम लोग करते हैं सीशेल्स के साथ, ठीक है। 2022 का अभ्यास सीशेल्स में ही हुआ था। इसके बाद दस्तलिक ज्वाइंट ट्रेनिंग एक्सरसाइज हम लोग उज्बेकिस्तान के साथ करते हैं, आपको पता है, ठीक है। उत्तर कोरिया ने हवासोंग 17 मिसाइल का सफल परीक्षण किया था, ठीक है। इसको विश्लेषकों ने मॉन्स्टर मिसाइल का नाम दिया था, तो थोड़ा सा टर्म चर्चा में आया था। तो अगर हम अगर हमसे पूछे कि मॉन्स्टर मिसाइल या फिर हवासोंग 17 जो है किससे एसोसिएटेड है, ये एक inter inter continental ballistic missile है। सबसे पहले इसका सफल परीक्षण किसने किया था, नॉर्थ कोरिया ने किया था। ध्यान रखिएगा, साउथ कोरिया नहीं, नॉर्थ कोरिया ने इसका सफल परीक्षण किया था मॉन्स्टर मिसाइल का या फिर हवासोंग 17 का।
आगे बढ़ते हैं हम लोग। Cold response 2022, cold response 2022 ये नॉर्वे में हुआ था। इसमें नाटो कंट्रीज़ ने पार्टिसिपेट किया था इसको, ठीक है। नाटो कंट्रीज़ का ये अभ्यास था, नॉर्वे में होता है ये कोल्ड रिस्पॉन्स 2022, ठीक। इसके बाद आ, हम देखेंगे बरसामा शील्ड। बरसामा शील्ड ये हुई थी अभ्यास मलेशिया में। बरसमा शील्ड में पांच देशों ने पार्टिसिपेट किया था, Australia, New Zealand, Singapore, United Kingdom और मलेशिया, ठीक है। और ये मलेशिया में हुआ था, मलेशिया की अध्यक्षता में हुआ था। इसमें अगर पूछ लें कि बरसमा शील्ड में किसने पार्टिसिपेट नहीं किया तो उसमें तीन को आपको पहचानना पड़ेगा जिन लोगों ने पार्टिसिपेट किया है, और एक आपका एलिमिनेट हो जाएगा ऑप्शन। इस तरीके से, इस तरीके से इसको याद रखिएगा। बरसमा शील्ड में पांच कंट्रीज हैं, मलेशिया, न्यूजीलैंड, सिंगापुर, यूके और ऑस्ट्रेलिया। उसके बाद ब्रह्मोस का एक और परीक्षण हमने किया था अंडमान निकोबार से, ठीक है। उसके बाद प्रस्थान, प्रस्थान ये एक्सरसाइज हमारे वेस्टर्न नेवल कमांड ने किया था, ठीक है। पश्चिमी नौसेना कमांड ने अभ्यास किया था प्रस्थान। आगे बढ़ते हैं हम लोग। राष्ट्रपति ने आईएनएस वलसुरा को जो है प्रतिष्ठित राष्ट्रपति ध्वज या फिर प्रेसिडेंट कलर प्रदान किया। प्रेसिडेंट कलर से या फिर राष्ट्रपति ध्वज जो है युद्ध और शांति दोनों की स्थितियों में किसी सैन्य इकाई को विशिष्ट सेवा की मान्यता देने के लिए प्रदान किया जाता है। तो आईएनएस वलसुरा की टीम को विशिष्ट सेवा की मान्यता देने के लिए प्रेसिडेंट कलर भेंट किया गया था आपका 25 मार्च को, ठीक है। उसके बाद फरवरी मंथ में हम देखेंगे पांचवी स्कॉर्पियन क्लास की पनडुब्बी वागीर आ गई थी। वागीर को जो है जल में छोड़ा गया था। इसको बनाया किस दिन था वागीर को? अब फ्रांस की डीसीएनएस और भारत में माझगांव डॉक शिपयार्ड लिमिटेड के मध्य जो तकनीकी हस्तांतरण हुआ था उसके आधार पर Mazagon dock shipyard limited Mumbai में इन पनडुब्बियों का निर्माण किया गया था, ठीक है। इसका जलावतरण यानी कि लॉन्च कब किया गया था? वैसे तो नवंबर 2020 में हो गया था, लेकिन इसने अपनी पहली यात्रा शुरू कर दी है, ठीक है। किसने? वागीर ने। तो ये हमारी जो है स्कॉर्पियन क्लास की पनडुब्बी है, सबमरीन है वागीर। वागशीर से इसको कंफ्यूज मत करिएगा। वागीर जो है ये आपकी पनडुब्बी यानी कि सबमरीन है, ठीक। हुआसोंग 17 के बारे में हमने बात की। हुआसोंग 12 मिसाइल भी किसको बिलोंग करती है? नॉर्थ कोरिया को बिलोंग करती है, ठीक है। वैसे हुआसोंग 17 आपकी इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल थी, ये इंटरमीडिएट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल है हुआसोंग 12, ठीक है। इंटरमीडिएट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल है हुआसोंग 12। उसके बाद आईसीजीएस सक्षम या बता चुके हैं हम आपको, जैसे सक्षम हुआ था, फिर आपका फिर आप सार्थक के बाद सक्षम हुआ था, फिर आपको अपने क्रम बता दिया था, सचेत सबसे पहले, फिर सुजीत, फिर सार्थक, फिर सजग, फिर सक्षम, ये है तो टोटल पाँच का क्रम। ऐसे पूछ सकते हैं कि ये जो सक्षम है इसको किसने बनाया है? भारत के गोवा शिपयार्ड लिमिटेड ने बनाया है, ठीक है। उसके बाद defence land survey based based on modern technique, तो भारत में पहली बार डिफेंस लैंड का सर्वे हुआ था कि भारत में कितनी भूमि जो है डिफेंस के पास है, तो उसका ये पहली बार ऐसा सर्वे हुआ था जिसमें मॉडर्न टेक्नोलॉजी का प्रयोग प्रयोग किया गया था। ये थोड़ी सी चीज़ चर्चा में आई थी फेब में, तो हमने इसको बता दिया आपको। खाइबर बस्टर मिसाइल का सफल परीक्षण, खाइबर बस्टर मिसाइल का सफल परीक्षण परीक्षण किया था ईरान ने, ठीक है। खाइबर बस्टर ये क्या है? मिसाइल है, कहाँ की मिसाइल है? ईरान की। भारत को तीन और राइफल राफेल जेट मिल गए थे। भारत में जो है कुल मिलाकर आपके पैंतीस जहाज हो गए थे। कब तक?
फरवरी 2022 तक। सबसे पहला बैच कब आया था, बस ये थोड़ा सा पुराने का ध्यान रखिएगा, बाकी हर बैच की जानकारी रखना जरूरी नहीं है। उसके बाद ऑपरेशन नन्हे फरिश्ते, ऑपरेशन नन्हे फरिश्ते जो है किसने चलाया था, रेलवेज ने। और ये क्या था, ये चाइल्ड रेस्क्यू ऑपरेशन था। ऑपरेशन नन्हे फरिश्ते क्या था, चाइल्ड रेस्क्यू ऑपरेशन था, रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स यानी कि आरपीएफ ने चलाया था रेलवे स्टेशन में। प्रेसिडेंट्स का फ्लीट रिव्यू हुआ था, प्रेसिडेंट का फ्लीट रिव्यू हुआ था विशाखापट्टनम के नौसैनिक बेड़े में। विशाखापट्टनम में दूसरी बार फ्लीट रिव्यू हो रहा है, पहली बार फ्लीट रिव्यू हुआ था 2006 में एपीजे अब्दुल कलाम ने किया था, ठीक है। तो ये हो गया प्रेसिडेंट का फ्लीट रिव्यू। तो इसके बाद सी डोम रक्षा प्रणाली का सफल परीक्षण, सी डोम डिफेंस सिस्टम जो है, या प्रॉपरली बोलें तो C dome air defence system जो है ये इसराइल का है, इसराइल ने इसका टेस्ट किया था। पहला हैकाथॉन सैन्य रणक्षेत्रम, सैन्य रणक्षेत्रम के नाम से ये भारतीय सेना का ये पहला हम लोग हैकाथॉन कह सकते हैं। इन्होंने कहाँ पे ऑर्गेनाइज किया था, ये महू मध्य प्रदेश में ऑर्गेनाइज किया था इसको, बस इतना जरूरी है। भारतीय सेना का पहला हैकाथॉन ये हुआ था मध्य प्रदेश के महू में और इसका नाम था सैन्य रणक्षेत्रम। उसके बाद Konkurs M anti tank guided missile, Konkurs M anti tank guided missile के निर्माण के लिए अभी समझौता हुआ है, जल्द जो है अब भारतीय सेना इसको जो है अपने यूज़ में लेगी, अभी इसका खाली बनने के लिए समझौता हुआ है। ईस्टर्न ब्रिज सिक्स्थ अभ्यास जो है, ईस्टर्न ब्रिज हम लोग किसके साथ करते हैं, ओमान के साथ करते हैं, royal air force of Oman के साथ करते हैं, वायुसेना का अभ्यास है, इंडियन एयरफोर्स इसमें पार्टिसिपेट करती है। ये कहाँ पे हुआ था, एयरफोर्स स्टेशन जोधपुर राजस्थान में हुआ था, ओमान के साथ ये एयर एक्सरसाइज। अब ऐसे पूछ सकते हैं कि फेब 2022 में जो ये इंटरनेशनल एयर शो हुआ था ये कहाँ पे हुआ था, सिंगापुर में हुआ था सबसे पहले तो ये, और इसमें सिंगापुर के चांगी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर ये हुआ था, इसमें भारतीय दल ने भी पार्टिसिपेट किया था इसमें, ठीक है। इसमें स्वदेशी तेजस एम के वन ये हेलीकॉप्टर सॉरी ये एयरक्राफ्ट जो है उसको हमने शो किया था सिंगापुर एयर शो में, ठीक। इसके बाद रूस और बेलारूस ने किया था अपना सैन्य अभ्यास, बेलारूस की बॉर्डर के पास ये अभ्यास हुआ था, ठीक है, ये फेब में हुआ था। उसके बाद ये धर्म गार्जियन, धर्म गार्जियन हमने किया था 2022 में कर्नाटक में, ठीक है। ये 27 फेब से 10 मार्च तक चला था भारत जापान के बीच धर्म गार्जियन, ये हमने आपको बताया, वही पेपर में पूछा भी गया था वेटनरी ऑफिसर के पेपर में। ऑपरेशन गंगा, जैसे कुछ ऑपरेशन है, जैसे ऑपरेशन देवी शक्ति है, ऑपरेशन देवी शक्ति चलाया गया था जब अफगानिस्तान में हमारे नेशनलिस्ट को छुड़ाने के लिए, उनको इवैक्यूएट करने के लिए चलाया गया था। ऑपरेशन वनीला जब भारत हेल्प लेकर के गया था, ह्यूमैनिटेरियन हेल्प कहाँ लेकर के गया था आपको पता है, तो ये सब चीज़ें पूछी जाती है। ऑपरेशन गंगा अपने भारतीय नागरिकों को निकालने के लिए यूक्रेन से मिशन चलाया गया था और 11 मार्च तक लगभग तेईस हज़ार भारतीय नागरिकों को जो है हम लोग यहाँ पर लाए थे, ठीक है। और इस निकासी अभियान में वायुसेना का सी सेवनटीन ग्लोब मास्टर यहाँ पर शामिल हुआ था, ये विमान, ठीक है, C seventeen globe master Indian air force का इसमें शामिल हुआ था। तो इतना काफ़ी ऑपरेशन गंगा के बारे में। उसके बाद जी सैट सेवन बी जो है भारत की सेना ने इसको शामिल कर लिया था। अब ये जी सैट सेवन वाले सेटेलाइट्स जो हैं ये इसरो बना करके देता है आर्मी को। जैसे जी सैट सेवन ये रुक्मिणी इसका नाम दिया गया था, ये इंडिया का पहला मिलिट्री कम्युनिकेशन सैटेलाइट माना जाता है, जो इसरो ने बना के दिया था हमारे इंडियन आर्मी को। लेकिन फिर एक और दिया था और फिर थर्ड दिया है जी सैट सेवन बी। तो जी सैट सेवन बी क्या, किस तरीके के सैटेलाइट हैं ये? आपके कम्युनिकेशन सैटेलाइट्स हैं जो कि इंडियन आर्मी यूज़ करती है। इसको बना करके कौन देता है? इसरो देता है। तो बस इतना ध्यान रखेंगे आप, ठीक है। उसके बाद जम्मू कश्मीर को अपने डिफेंस ग्रुप बनाने की मंजूरी मिल गई थी। जम्मू कश्मीर ने, ने कहा था कि डेलिमिनेशन से पहले, अब तो डेलिमिनेशन हो चुका है जम्मू कश्मीर का। डेलिमिनेशन कमेटी को हेड किसने किया था, जिसने जम्मू कश्मीर का डेलिमिनेशन किया? आप जल्दी से कमेंट करके बताएंगे। लेकिन उससे पहले न्यूज़ आई थी कि यहाँ पर विलेज डिफेंस ग्रुप क्रिएट किए थे यहाँ पर जम्मू कश्मीर के प्रशासन ने, ठीक। उसके बाद जनवरी मंथ में हम देखेंगे बे ऑफ बंगाल में जापो, जापान की समुद्री सेना और भारतीय नौसेना के बीच एक गैर संपर्क मोड में एक साझेदारी अभ्यास आयोजित किया गया था और इसमें भारत की तरफ से गया था I N S Shivalik और I N S Kadmatt और वहाँ का जहाज आया था उर्गा और हिराडो, ठीक। तो ये एक साझेदारी अभ्यास हो गया, हमने जापान के साथ किया। जब कभी भी किसी अभ्-, किसी अभ्यास में भारत के शिप पार्टिसिपेट करते हैं तो उन शिप्स का नाम ध्यान रखिएगा, पूछा जाता है। जैसे कटलास एक्सप्रेस में कौन पार्टिसिपेट किया था, ये पूछा गया था पिछले साल। अ, मिलान 2022, ये मिलान 2022 विशाखापट्टनम में हुआ था और इसमें इसकी थीम एक बार देखिएगा, इसकी थीम थी कमराडरी, कोहेशन एंड कोलैबोरेशन। इसमें जो कंट्री पार्टिसिपेट किए थे वो हैं Australia, Israel, Iran, France, Japan, South Korea, Vietnam, Bangladesh, Brazil, UAE. अब इसमें क्योंकि पूछ सकते हैं कि कौन सा नहीं शामिल हुआ था, इस वजह से इनके नाम एक बार जरूर ध्यान से देखिएगा, ठीक। मिलान 2022 कहाँ पे वो था? विशाखापट्टनम में। A K two three zero three rifle से हमने आपको वैसे ही बता दिया था कि ये हमने एग्रीमेंट सेक्शन में बता दिया था आपको, ये हम रशिया से खरीद रहे हैं। A K one zero three rifles भी और A K two zero three rifles दोनों हम रशिया से प्रोक्योर कर रहे हैं। और ये भी हमने आपको बताया था कि फिलीपींस जो है ब्रह्मोस क्रूज मिसाइल भारत से खरीदेगा। तो ये दोनों चीज़ें हम एग्रीमेंट सेक्शन में कवर कर चुके हैं, ठीक। नेपच्यून स्ट्राइक नाम से अभ्यास मेडिटेरेनियन सी में, इसमें नाटो के सदस्यों ने पार्टिसिपेट किया था, ठीक है। 12 दिवसीय नौसैनिक अभ्यास था नेपच्यून स्ट्राइक। उसके बाद ऑपरेशन सरधवा, ऑपरेशन सरधवा कंडक्ट किया था हमारे बीएसएफ ने, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स ने ऑपरेशन सरधवा किया था। ऑपरेशन गर्म हवा भी पिछले साल किया था बीएसएफ ने ही। सी ड्रैगन 22 अभ्यास, सी ड्रैगन में किसने किसने पार्टिसिपेट किया था ये पूछा भी गया था कि भारत, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, अमेरिका, दक्षिण कोरिया और जापान ने भी इसमें पार्टिसिपेट किया था, फिलीपींस ने पार्टिसिपेट नहीं किया था। ये हमारे आरओ पेपर में सवाल भी इससे पूछा गया है। सी ड्रैगन का आयोजन कहाँ पर हुआ था? अमेरिका में। उसके बाद रूस का White Swan T U one sixty supersonic bomber aircraft, तो Tupolev T U one sixty M का अनावरण किया है, एक मिसाइल बमवर्षक विमान है, ठीक है। It is a missile bomber aircraft, मतलब वो एयरक्राफ्ट है जिससे मिसाइल बॉम्ब की जाती है। मिसाइल बमवर्षक विमान ये कहाँ का है? रशिया का है। इसका नाम क्या है? T U one sixty M. इसके बाद क्रायोजेनिक इंजन विकास, ये तमिलनाडु में इसको जो है अनवेल किया गया।
इसरो ने, यानी भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ने गगनयान कार्यक्रम के लिए क्रायोजेनिक इंजन की योग्यता परीक्षा सफलतापूर्वक कंडक्ट कर ली है। इस क्रायोजेनिक इंजन का नाम विकास रखा गया है। ये बहुत बहुत ज़रूरी है, ये किसी ने नहीं बताया है, ये किसी ने बताया ही नहीं, लेकिन ये काफ़ी आपके लिए यूजफुल हो सकता है एग्जाम के लिए, जनरल नॉलेज के लिए भी यूजफुल है कि गगनयान प्रोग्राम के लिए जो हम क्रायोजेनिक इंजन का टेस्ट फायर कर रहे हैं जो तमिलनाडु से किया था, उसका नाम क्या है? उस इंजन का नाम है विकास, ठीक। इसके बाद पहला बहुमुखी परमाणु संचालित ice breaker, first versatile nuclear powered ice breaker, ये भी रशिया का है। इसका क्या नाम है? इसका नाम है सिबिर, ठीक है। ये है न्यूक्लियर पावर्ड आइस ब्रेकर, इसका नाम है सिबिर। इसके बाद चिरू अभ्यास, चिरू नाम से पता चल रहा है इसमें किसने किसने पार्टिसिपेट किया, चाइना ने, रशिया ने, ईरान ने। ये चिरू अभ्यास हुआ था गल्फ ऑफ ओमान में, इसमें चाइना ने पार्टिसिपेट किया, ईरान ने और रशिया ने। ये था चिरू। देन इसके बाद quantum lab established by military college of telecommunication engineering, military college of telecommunication engineering ने जो है, जो मऊ इंदौर मध्य प्रदेश में है, वहाँ पर एक क्वांटम लैब की स्थापना की है, ठीक है। तो एक क्वांटम लैब की स्थापना कहाँ पर की गई है? इंदौर के महू में। उसके बाद एंटी आर्मर हथियार की आपूर्ति के लिए एस ए ए बी को चुना गया है। एस ए ए बी एक स्वीडिश रक्षा कंपनी है जो भारत, भारतीय सशस्त्र बल द्वारा एकल शॉट एंटी आर्मर हथियार 84 यानी कि single shot anti armour weapon 84 को की, की जो है सप्लाई करेगी इंडियन आर्म्ड फोर्सेस को। आ, ये साब है, ये स्वीडिश डिफेंस कंपनी है, ठीक है। तो बस इतना ध्यान रखना है आपको इसमें। जॉइंट मैरीटाइम एक्सरसाइज पश्चिम लहर, पश्चिम लहर वेस्ट कोस्ट पे हुई थी और इसको हमारे पश्चिमी नेवल कमांड ने कंडक्ट किया था। ये हमारी इंटरनल एक्सरसाइज थी, इसमें किसी अदर कंट्री ने पार्टिसिपेट नहीं किया था। इसके बाद Zircon hypersonic cruise missile, hypersonic cruise missile का सफल परीक्षण किया था, ठीक है, रशिया ने। इसका नाम ज़िरकॉन था। उसके बाद पहला कोलंबो सिक्योरिटी कॉन्क्लेव हुआ था, वर्चुअल वर्कशॉप हुई थी बेसिकली कोलंबो सिक्योरिटी कॉन्क्लेव की। इसमें डार्क वेब हैंडलिंग पर और रक्षात्मक संचालन पर, ठीक है, इस इन सभी पर या साइबर सिक्योरिटी के मुद्दे पर हम मोटे तौर पर कह सकते हैं चर्चा हुई थी। इसमें किन किन कंट्रीज़ ने पार्टिसिपेट किया ये महत्वपूर्ण है। श्रीलंका, मालदीव, भारत, मॉरिशस, सीशेल्स, बांग्लादेश, ठीक है, इन सभी कंट्रीज़ ने पार्टिसिपेट किया था। श्रीलंका, मालदीव, भारत, मॉरिशस, सीशेल्स, बांग्लादेश, ठीक है। इसके बाद अबाइड विद मी, ये एक जो है कह सकते हैं कैरल या फिर ईसाई भजन था। पहले ये हमारे बीटिंग रिट्रीट में गाया जाता था, लेकिन अब थोड़ा सा यहाँ पर परिवर्तन किया गया है और अब आए मेरे वतन के लोगों इसकी जगह गाया जाएगा। अबाइड विद मी ऐसा कहते हैं कि गांधी जी का मनचाहा भजन था और इसको जो है बीटिंग रिट्रीट समारोह में लगातार गाया जाता रहा है 1950 से, लेकिन अब इसकी जगह गाया जाएगा आए मेरे वतन के लोगों। आए मेरे आए मेरे वतन के लोगों कवि प्रदीप की मौलिक कृति है, इसकी धुन बनाई थी सी रामचंद्रन ने और सबसे पहले इस गीत को गाया था लता मंगेशकर ने। तो आए मेरे वतन के लोगों जो है अब बीटिंग रिट्रीट में यूज़ किया जाएगा, अबाइड विद मी नहीं यूज़ किया जाएगा। ये है कुल मिलाकर। आप इसका स्क्रीनशॉट रख सकते हैं, जो हमने बताया बस वही महत्वपूर्ण है। उसके बाद दिसंबर में हम देखेंगे एक्वेरिन। एक्वेरिन अभ्यास हम लोग मालदीव के साथ करते हैं। ये हमारा नेवल एक्सरसाइज होता है, ये हमने कढ़ू आइलैंड मालदीव में किया था। एडू हो गया, कधू हो गया, ये सब एसोसिएटेड है मालदीव से। उसके बाद पैनेक्स 21, पैनेक्स से 21 हुआ था पुणे महाराष्ट्र में, और इसमें बिम्स्टेक कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया था, जैसे कि भारत, नेपाल, बांग्लादेश, भूटान, म्यांमार, श्रीलंका और थाईलैंड, इन सभी ने पार्टिसिपेट किया था पैनेक्स में। ये पुणे महाराष्ट्र में हुआ था। उसके बाद रशिया के मटुआ द्वीप पर, एक्चुअली मटुआ आइलैंड में रशिया ने अपना जो है बैसन सिस्टम नामक एक रक्षा मिसाइल प्रणाली तैनात कर ली थी अपनी। तो ये स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट थोड़ी सी न्यूज़ है। मटुआ द्वीप जो है ये गोलाविन जलडमरू मध्य के 16 किलोमीटर दूर है और रिंग ऑफ फायर में स्थित है। यहाँ पर अपना कुल मिलाकर के डिफेंस मिसाइल सिस्टम तैनात कर लिया है रशिया ने। तो ये थोड़ा सा ध्यान रख सकते हैं कि इनमें से किस आइलैंड में रशिया ने अपना मिसाइल डिफेंस सिस्टम तैनात किया दिसंबर 2021 में, तो उसका आंसर हो जाएगा मटुआ आइलैंड। मटुआ आइलैंड जो न्यूज़ में आ गया तो इसकी एक बार लोकेशन आप लोग देखिएगा मैप में भी। फर्स्ट कोलंबो डायलॉग हम देख चुके हैं, जिसमें किसने किसने पार्टिसिपेट किया ये भी हम देख चुके हैं। इसके बाद सैंतीसवां भारत इंडोनेशिया समन्वित गश्ती, यानी कि Indo India Indonesia coordinated patrol जो होता है ये हिंद महासागर में हुआ था। तो अगर आपसे पूछें कि इंडिया इंडिया इंडोनेशिया की कोऑर्डिनेटेड पेट्रोल यानी कॉर्पैट में किसने पार्टिसिपेट किया था, तो आईएनएस खंजर ने पार्टिसिपेट किया था और वहाँ की तरफ से जो जहाज आया था उसका नाम था सुल्तान ताहा सैफुद्दीन। ठीक, इंडोनेशिया का जहाज है सुल्तान ताहा सैफुद्दीन जो कॉर्पैट में भाग लिया था, और भारत के किस गश्ती पोत ने भाग लिया था, आईएनएस खंजर ने। आगे हम लोग बढ़ेंगे, स्टेल्थ विध्वंसक पोत, स्टेल्थ डिस्ट्रॉयर, ये हमारा एक स्टेल्थ विध्वंसक पोत लॉन्च किया गया था गोवा से, इसका नाम है आईएनएस मार्मुगाओ। ये स्टेल्थ विध्वंसक पोत मार्मुगाओ का पहला समुद्री परीक्षण किया गया था। ठीक है, इसके बाद सर्वे सर, पोत जो है, सर्वेक्षण पोत, सर्वे शिप है संध्याक, ये हमारा संध्याक है, इसको कोलकाता में लॉन्च किया गया था। अब देखिए इसमें आप कंफ्यूज हो रहे होंगे कि इतना क्या याद करना है। इसमें आपको पता होना चाहिए कि अगर हम मार्मुगाओ की बात करेंगे तो स्टेल्थ डिस्ट्रॉयर है, अगर हम संध्याक की बात करेंगे तो ये आपका सर्वे शिप है। इस तरीके से आपको याद करना है इसको। ठीक है, दूसरी चीज़ ये याद रख सकते हैं कि संध्याक को कहाँ से लॉन्च किया गया था, तो इसका आंसर हो जाएगा कोलकाता। आईएनएस खुकरी जो है इसको डीकमीशन कर दिया गया था। ये भारत का पहला स्वदेशी निर्मित मिसाइल कॉर्वेट था आईएनएस खुकरी, अब इसको डीकमीशन कर दिया है। तो कभी-कभी जिन जहाज़ों को डीकमीशन किया जाता है उनका भी नाम कभी-कभी पूछ लेते हैं। तो आईएनएस खुकरी जो है ये basically India first indigenous missile corvette था। दक्षिण शक्ति नाम से अभ्यास ही किया था थल सेना ने जैसलमेर में। ठीक है, नासा द्वारा 10 नए अंतरिक्ष उम्मीदवारों को चुना गया था। दस नए अमेरिकन पर्सन्स जो कि आगे के नासा के मिशन में शामिल होंगे, उनमें ये सब नाम शामिल थे। लेकिन हमसे जो है इंडियन ओरिजिन व्यक्ति का नाम पूछा, क्योंकि अगर कहीं भी ऐसी एजेंसीज में इंडिया से जुड़े, इंडियन रूट से जुड़े लोगों का नाम सामने आता है तो हमसे पूछ लेते हैं। तो जैसे अनिल मेनन है, इनका नाम पूछा था अभी सी पेपर में, तो वही आप याद रखेंगे। ठीक है, बाकी सबके नाम आप इग्नोर भी कर सकते हैं, इतना नहीं पूछा जाएगा। कितने टोटल चुने गए थे, दस लोग, और उनमें से एक थे अनिल मेनन। इसके बाद बाईसवें मिसाइल वीजल स्क्वाड्रन को राष्ट्रपति मानक मिला था मुंबई में।
उसके बाद प्रलय मिसाइल का सफल परीक्षण, ये हमने प्रलय का दूसरा सफल परीक्षण किया था। प्रलय किस प्रकार की मिसाइल है? सरफेस टू सरफेस मिसाइल है, यानी ज़मीन से ज़मीन पर मार, मार करने वाली मिसाइल है। इसका हमने सफल परीक्षण APJ Abdul Kalam island Odisha से किया है, प्रलय। इसके बाद Indian navy training ship INS Sudarshini, ये इंडियन नेवी ट्रेनिंग शिप है INS Sudarshini. Port Sultan Qaboos Muscat Oman में जो है उसका दौरा इसने किया था, ठीक है। तो कई बार हमारा शिप कहीं पर कॉल लेने या फिर कहीं पर दौरा करने जाता है तो उसका नाम भी पूछ लेते हैं, जैसे आईएनएस सुदर्शनी कहाँ पे किया था, कहाँ पे गया था, ओमान में। भारतीय सेना अपना खुद का in house messaging app develop कर रही थी, उसको एसिग्मा नाम दिया गया था, ठीक है। और कह रहे थे कि ये विकसित किया जा चुका है, तो ये आर्मी यूज़ करेगी बेसिकली अपने इंटरनल पर्पसेस के लिए। उसके बाद आठवां हिंद महासागर संवाद, एट्थ इंडियन ओशियन डायलॉग, इसकी मेज़बानी किसने की थी? हमारे विदेश मंत्रालय ने कुल मिलाकर भारत ने की थी इसकी मेज़बानी। और इसकी थीम क्या थी? इसकी थीम थी leveraging digital technologies for health, education, development and trade, ठीक, बस इतना ध्यान रखना काफ़ी है। एस फोर हंड्रेड वायु रक्षा प्रणाली, एस फोर हंड्रेड जो मिसाइल डिफेंस सिस्टम है, ठीक है, या एयर डिफेंस सिस्टम है जो हमने रशिया से खरीदा हुआ है, इसको हमने टेस्ट कहाँ पे किया था? पंजाब में, ठीक है। या हम कह सकते हैं टेस्ट नहीं किया था, कुल मिलाकर इसको डिप्लॉय किया है। तो एस फोर हंड्रेड सिस्टम के पहले स्क्वाड्रन को हमने कहाँ पर डिप्लॉय किया है? पंजाब में, क्योंकि वहीं से जो है मिसाइल आने का खतरा है पाकिस्तान की तरफ से या चेन्नई की तरफ से, पाकिस्तान की तरफ से या चाइना की तरफ से, माफ़ कीजिएगा, चेन्नई नहीं चाइना। नवंबर मंथ में स्मार्ट एंटी एयरफील्ड वीपन का हमने सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया था। कहाँ से? जैसलमेर राजस्थान में चंदन पर्वतमाला से इसका सफल उड़ान परीक्षण किया था, ठीक है। इसको डीआरडीओ और भारतीय वायुसेना द्वारा स्वदेशी रूप से विकसित किया गया है। यह है स्मार्ट एंटी एयरफील्ड हथियार, ठीक, बस इतना ध्यान रखना काफ़ी है। सिटमेक्स अभ्यास जो है ये ट्राइलेटरल एक्सरसाइज है, इसमें भारत, सिंगापुर और थाईलैंड पार्टिसिपेट करते हैं। इसमें भारत की तरफ से जो शिप गया था वो गया था आईएनएस करमुक, आईएनएस करमुक। Then इसके बाद स्कॉर्पियन क्लास पनडुब्बी वेला, हमने आपको बताया कि ये सही सारी पनडुब्बी आ चुकी हैं, ठीक है। तो लेटेस्ट में आप ध्यान रखेंगे तो पुरानी भी याद रख लेंगे। वागशीर से पहले आई थी और वेला, ठीक। उसके बाद हैकाथॉन सैन्य रण क्षेत्रम, सैन्य रण क्षेत्रम हुआ था, ये भी हमने आपको बताया। भारत और फ्रांस जो द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास करते हैं उसका नाम है शक्ति, ठीक है, शक्ति। उसके बाद blue flag, blue flag international exercise है, इसमें ये कहाँ पे हुई थी? इसराइल में हुई थी, ठीक है। इसमें चौरासी भारतीय वायुसेना कर्मियों ने इसराइल के ओवेडा एयरबेस में भाग लिया था। तो भारत इसराइल की है exercise blue flag. Indian naval fast attack craft T eighty, इसको भी डीकमीशन कर दिया गया है, अब इसका यूज़ नहीं करेगी हमारी नौसेना। उसके बाद सात नई रक्षा कंपनियां चर्चा में आई थी, जो है कह सकते हैं पीएम मोदी जी ने इनका नाम लिया था दशहरे के अवसर पर, तो इनका नाम एक बार जरूर देख लीजिएगा आप। वैसे पिछले साल नहीं पूछा गया तो इस साल भी पूछे जाने की संभावना कम ही है, लेकिन फिर भी एक बार देख लीजिएगा, ठीक है।
उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, army chief got the post of general of the Indian army. 1950 में परंपरा शुरू हुई थी। नेपाल के सेना प्रमुख प्रभु राम शर्मा को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने भारतीय सेना के जनरल की मानद रैंक से सम्मानित किया है। नेपाल ने पिछले साल नवंबर में काठमांडू में अपनी यात्रा के दौरान जब एम एम नरवणे गए थे तो उनको नेपाल सेना के जनरल की मानद उपाधि दी थी। तो वहाँ के जनरल यहाँ आते हैं तो हम उनको मानद उपाधि देते हैं और वहाँ के जनरल जब यहाँ आते हैं तो हम उनको मानद उपाधि देते हैं। तो इस तरीके से चलता है भारत और नेपाल का। उसके बाद तुशील। तुशील क्या है? ये भारतीय नौसेना के फ्रिगेट है, भारतीय नौसेना का एक फ्रिगेट है जहाज। ये रूस के कलिनिनग्राद में यंतर शिपयार्ड में लॉन्च किया गया था और इसको औपचारिक रूप से तुशील कहा गया है। संस्कृत शब्द है, इसका मतलब होता है रक्षक ढाल। तो भारतीय नौसेना का जहाज है, ये है तुशील, इसको वहाँ रशिया में लॉन्च किया गया है कलिनिनग्राद में। इसके बाद है air defence exercise Vilayat. Vilayat air defence exercise किसने की है? ईरानी सेना। ईरानी सेना ने कुल मिलाकर की है ये दो दिवसीय अभ्यास वहाँ पर सेंट्रल डेजर्ट में वहाँ पर अपने वहाँ पर। तो मतलब ये विलायत एयर डिफेंस एक्सरसाइज ये ईरान की है, ठीक। S four hundred missile system आपको पता है कि भारत ये रक्षा रशिया से प्रोक्योर करता है। Anti satellite missile test, anti satellite missile test अभी रशिया ने किया था पंद्रह नवंबर को, ठीक है। हमारे भारत ने, ने भी जो है अचीव कर लिया है feat anti satellite missile test करने का, या फिर एंटी सैटेलाइट मिशन लॉन्च किया था जिसको मिशन शक्ति कहा गया था। काफ़ी चर्चा में रहा था 2019 में, आपको याद होगा, मिशन शक्ति, ठीक है। उसके बाद दोस्ती, ये बायलिटरल एक्सरसाइज दोस्ती हम लोग करते हैं मालदीव के साथ, ठीक है। तीस वर्षों से चल रही है दोस्ती। दोस्ती अभ्यास में इस साल श्रीलंका ने भी भाग लिया है। मालदीव, भारत और श्रीलंका का ये अभ्यास है दोस्ती। उसके बाद सागर शक्ति, सागर शक्ति कच्छ पेनिनसुला में हुआ था और इसमें इंडियन नेवी ने पार्टिसिपेट किया था। इंडियन नेवी की एक्सरसाइज थी, इंटरनल एक्सरसाइज सागर शक्ति। एक्सरसाइज प्रस्थान, प्रस्थान जो है ये हमने आपको बताया, ये हमारी वेस्टर्न नेवल कमांड ने किया था प्रस्थान। इसके बाद भारतीय थाईलैंड समन्वित गश्ती, यानी कि जो थाईलैंड के साथ हमारी कोऑर्डिनेटेड पेट्रोल होती है वो हुई थी बारह से चौदह नवंबर के बीच, और इसमें भारत की भारत का जो जहाज़ गया था वो गया था I N S Karmuk, ठीक है, I N S Karmuk. Malabar exercise ये जो है बारह से पंद्रह अक्टूबर के बीच हुई थी और इसमें Royal Australian Navy, United States समुद्री नेवी वहाँ की मतलब आ, मतलब कह सकते हैं जापान की नेवी और ऑस्ट्रेलिया की नेवी और यूएस की नेवी ने पार्टिसिपेट किया था इसमें। मालाबार जो है क्वाड कंट्रीज़ करते हैं, आपको पता है क्वाड कंट्रीज़ में कौन कौन से होते हैं वो भी आपको पता है, ठीक है। फिलीपीन सी में आयोजित हुई थी ये, पहला चरण में, और दूसरा चरण हुआ था बे ऑफ बंगाल में। उसके बाद I N S Visakhapatnam, I N S Visakhapatnam को मुंबई में शामिल किया गया था हमारे इंडियन नेवी में, यह भी पूछा गया था आईसीएफ पेपर में। उसमें एक स्टेटमेंट दिया था कि क्या इसको विशाखापट्टनम में शामिल किया गया है, नहीं, इसको मुंबई में शामिल किया गया है। और ये परमाणु जैविक और रासायनिक युद्ध की परिस्थितियों में लड़ने में सक्षम है ये आपका आईएनएस विशाखापट्टनम, ठीक है। बहुत पावरफुल जहाज है ये, परमाणु, जैविक और रासायनिक युद्ध की स्थितियों में भी लड़ने में सक्षम है आईएनएस विशाखापट्टनम। इसको कमीशन किया गया है मुंबई में, ना कि विशाखापट्टनम में। आगे हम लोग बढ़ते हैं, उन्नत इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर प्रणाली शक्ति, advanced electronic warfare system, electronic warfare system जो शक्ति है, इसको भारतीय नौसेना को सौंपने का काम किया था प्रधानमंत्री मोदी जी ने झांसी में राष्ट्र रक्षा समर्पण पर वो जो कार्यक्रम चल रहा था उसके दौरान भारतीय नौसेना को औपचारिक रूप से सौंप दिया था ये advanced electronic warfare system PM Modi ji ने इंडियन नेवी को झांसी में राष्ट्र रक्षा समर्पण पर्व जो चल रहा था उसमें, ठीक है। आगे हम लोग बढ़ते हैं, उसके बाद एकीकृत थिएटर कमांड। एकीकृत थिएटर कमांड ये वर्ड चर्चा में रहता है, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि है क्या एकीकृत थिएटर कमांड या फिर यूनिफाइड थिएटर कमांड का मतलब ये होता है कि ये कॉन्सेप्ट है जिसमें तीनों आर्मी यानी कि हमारी नेवी, एयरफोर्स और जो आर्मी है थल सेना, वो एक सेंसिटिव जोग्राफिकल एरिया में जहाँ पर जो है सामरिक दृष्टि से जो महत्वपूर्ण क्षेत्र हो उसमें एक ही कमांडर के नेतृत्व में एक ऐसी कमांड बनाई जाए जिसमें तीनों ही हमारे बल हों, नौसेना, वायुसेना, थल सेना एक ही कमांडर के नेतृत्व में ऐसी जगह पर जो स्ट्रेटेजिकली बहुत इंपॉर्टेंट है वहाँ पर तैनात की जाए, ठीक। इसके लिए इसकी समीक्षा करने के लिए शिकाटकर कमेटी बनाई गई थी, ठीक है। इसने कहा था कि तीन इंटीग्रेटेड थिएटर कमांड की हमको ज़रूरत है तीन तरफ भारत में। तो ये टर्म अभी चर्चा में रहता है, हालांकि अभी ऐसा कोई इंटीग्रेटेड थिएटर कमांड नहीं बनाया गया है अभी तक भारत में, लेकिन इसकी चर्चा होती रहती है। तो अगर आपसे पूछे शिकाटकर कमेटी किससे संबंधित है तो इसका आंसर हो जाएगा इंटीग्रेटेड थिएटर कमांड, या फिर सिंपली पूछे किस फील्ड से एसोसिएटेड है तो उसका आंसर हो जाएगा डिफेंस, ठीक। उसके बाद अक्टूबर 2021 में ज्वाइंट एक्सरसाइज मित्र शक्ति, मित्र शक्ति हम लोग करते हैं, ये सैन्य अभ्यास है, हम लोग करते हैं श्रीलंका के साथ, ठीक। ऑसिंडेक्स ये नाम से पता चल रहा है इंडिया ऑस्ट्रेलिया का ये अभ्यास है, हम लोग ऑस्ट्रेलिया के साथ करते हैं। आकाश प्राइम मिसाइल का सफल परीक्षण हमने ओडिशा से किया था, ठीक है। ह्वासोंग 8, जैसे ह्वासोंग नाम की सभी मिसाइल नॉर्थ कोरिया से एसोसिएटेड है, वैसे ही एक हाइपरसोनिक मिसाइल है ह्वासोंग, ये भी आपकी उत्तर कोरिया यानी नॉर्थ कोरिया की है। जाइमेक्स एक्सरसाइज हम लोग करते हैं जापान के साथ ही, जाइमेक्स। उसके बाद हाइपरसोनिक मिसाइल सबमरीन से जो हमने अभी इसका टेस्ट फायर किया है, एक्चुअली हमने नहीं किया है, ये रशिया ने टेस्ट फायर किया है। पहली बार जो अक्टूबर चार दो हज़ार इक्कीस में अपनी जरकॉन मिसाइल का टेस्ट फायर बेरेंट सागर से इन्होंने अपनी इस सबमरीन से किया है, मतलब सबमरीन से एक मिसाइल छोड़ी, छोड़े जाने का परीक्षण किया था रशिया ने, ठीक है, बेरेंट सी से अपनी पनडुब्बी से उन्होंने मिसाइल छोड़ी है। पनडुब्बी का नाम ये है सेवेरडोंविक्स करके, ऐसे थोड़ा सा रशियन टाइप का नाम है, ठीक है। और उनकी जो मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया सबमरीन से, उस मिसाइल का नाम है जरकॉन, ठीक। युद्ध अभ्यास ये एक्सरसाइज है हम लोग यूएस के साथ करते हैं, ठीक है, ये सैन्य अभ्यास है यूएसए और इंडिया का युद्ध अभ्यास। उसके बाद ट्राई सर्विसेज एक्सरसाइज जो है कोंकण शक्ति, कोंकण शक्ति जो है हमने ये ट्राई सर्विसेज एक्सरसाइज की है, इसमें मतलब इंडिया की आर्मी, नेवी, एयरफोर्स तीनों ही शामिल हुई थी और यूके की आर्मी, नेवी, एयरफोर्स शामिल हुई थी। तो हम लोग कोंकण शक्ति करते हैं यूके के साथ, ठीक है।
इसके बाद रेथियॉन हाइपरसोनिक मिसाइल, यूएस ने रेथियॉन हाइपरसोनिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया था सितंबर 2021 में। अजय वॉरियर अभ्यास जो है हम लोग करते हैं यूके के साथ, यूके की आर्मी के साथ बेसिकली इंडियन आर्मी एक्सरसाइज करती है अजय वॉरियर के नाम से। अग्नि फाइव बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण ओडिशा से हुआ था, ठीक है। ये ऑफ शोर सेलिंग रगाटा रेस हुई थी, ये कहाँ पे हुई थी? कोची से गोवा के बीच हुई थी। आज़ादी के अमृत महोत्सव के एक इवेंट के रूप में ये सेलिंग रेस हुई थी रेगाटा नाम से, ठीक। भारतीय नौसेना ने किया था इसको। एक्सपेंडेबल एरियल टारगेट अब जो है सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया गया था। इसको एक कोड दिया गया था, high speed expandable aerial target HEAT अभ्यास, इसका सफल सफल परीक्षण किया गया था चांदीपुर से, integrated test range Chandipur Odisha से, ठीक है, डीआरडीओ ने किया था। उसके बाद नौसैनिक अभ्यास ये जो है सी ऑफ जापान में हुआ था, ज्वाइंट सी इस नाम से, ज्वाइंट सी के नाम से, संयुक्त सागर के नाम से जापान सागर में रूस ने और चीन ने अभ्यास किया था, चाइना और रशिया ने, ठीक है, ज्वाइंट सी जापान सी में। इसके बाद नूरी रॉकेट, ये अंतरिक्ष रॉकेट है या स्पेस रॉकेट है नूरी, इसका सफल परीक्षण किया था किसने? दक्षिण कोरिया ने या साउथ कोरिया ने। कोरियन सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल या फिर नूरी हम लोग इसको बोल सकते हैं, ये बिलोंग करता है साउथ कोरिया को। डेफ एक्सपो 2022 जो आपका गांधीनगर गुजरात में होने वाला था, ठीक है, अब डिले किया गया है, तो उसकी तैयारियों की समीक्षा हुई थी, ठीक है। अभी तो खैर डिले कर दिया गया, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि गांधीनगर में होगा अगला डेफ एक्सपो। सितंबर मंथ में हम देखेंगे जॉइंट मैरीटाइम एक्सरसाइज इंडिया और जर्मनी की, ये हुई थी गल्फ ऑफ ईडन में, और इसमें हमारा I N S Trikand गया था, ठीक है, I N S Trikand, और वहाँ से आया था वहाँ का शिप बायर्न नाम से। इसके बाद सिम्बेक्स 2021, सिम्बेक्स में इंडिया और सिंगापुर के मैरीटाइम आर्मी यानी कि कुल मिलाकर नेवी पार्टिसिपेट करती है। मैरीटाइम बायलेटरल बायलेटरल एक्सरसाइज है, साउथ चाइना सी में हुई थी सिम्बेक्स। सिम्बेक्स में पार्टिसिपेट करते हैं सिंगापुर और भारत। जापान नाम से एक्सरसाइज ये रशिया में हुई थी, ठीक है, रशिया के नोवोग्राड रीजन में हुई थी, और इसमें किसने किसने पार्टिसिपेट किया था? इसमें कई सारे देश आए थे, जैसे रशिया तो मेजबानी था, उसके अलावा Armenia, Kazakhstan, Bharat, Mongolia, Tajikistan, Kyrgyzstan, Serbia, Belarus, और China, Pakistan, Myanmar, Vietnam, Malaysia, Bangladesh, Uzbekistan, Sri Lanka, ये ऑब्जर्वर कंट्रीज़ के रूप रूप में आए थे। तो जापड़ में इन सारे कंट्रीज़ ने भाग लिया था, तो इनमें भी एक बार ज़रूर आप देख लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद है कि Pacific air force major symposium, Pacific countries के जितने भी एयर फोर्स मेजर थे उनका सिंपोजियम हुआ था पर्ल हार्बर हिकाम हवाई में, और इसकी थीम थी enduring cooperation towards regional sustainability, ठीक है, बस ये ध्यान रखना है आपको। पूर्व एयर चीफ मार्शल जो थे हमारे आर के एस भदौरिया, उन्होंने भाग लिया था इसमें। बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण दक्षिण कोरिया ने अपनी बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया था और पनडुब्बी से सफल परीक्षण किया था। तो कुल मिलाकर जो है सातवां ऐसा देश बन गया था विश्व में जिसने पनडुब्बी से अपनी बैलिस्टिक मिसाइल छोड़ी हो। ये किसने किया था? South Korea. South Korea seventh country बन गया था पूरे विश्व का जिसने मिसाइल अपनी सबमरीन से छोड़ी हो, ठीक है।
आगे हम देखेंगे India first nuclear missile tracking ship, Bharat का पहला परमाणु मिसाइल ट्रैकिंग जहाज, परमाणु मिसाइल को ट्रैक करने वाला जहाज विकसित कर लिया है, भारत का पहला है, बहुत बहुत ज़रूरी है, ठीक है। डीआरडीओ और राष्ट्रीय तकनीकी अनुसंधान संगठन के सहयोग से हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड द्वारा ये अभी बनाया गया है। ये भारत का पहला ऐसा नौसैनिक पोत होगा जो लंबी दूरी से ही दुश्मनों की परमाणु मिसाइल को ट्रैक करने में सक्षम है। इसका नाम बहुत ज़रूरी है, इसका नाम रखा गया है आईएनएस ध्रुव, ठीक है। क्या नाम रखा गया है? आईएनएस ध्रुव। आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम से इसको लॉन्च किया गया था। किसने लॉन्च किया था? अजीत डोभाल ने लॉन्च किया था इसको। ये बहुत बहुत ज़रूरी है, पूरे वीडियो में से इसके आने की काफ़ी संभावना है। इसके बाद समुद्र शक्ति, समुद्र शक्ति कहाँ पे हुई थी? सुंडा जलडमरू मध्य में, इंडोनेशिया में। समुद्र शक्ति हम लोग अभ्यास करते हैं इंडोनेशिया के साथ। इसमें आईएनएस शिवालिक और आईएनएस कदमत ने पार्टिसिपेट किया था इसमें, ठीक है। डॉर्नियर विमान, डॉर्नियर एयरक्राफ्ट भारतीय नौसेना द्वारा समुद्री सुरक्षा पहल के अंतर्गत मॉरिशस को यात्री वेरिएंट डॉर्नियर विमान सौंपा गया था। तो डॉर्नियर एयरक्राफ्ट जो है हमने किसको सौंपा था? मॉरिशस की नेवी को, ठीक है, मॉरिशस को। उसके बाद गांडीव नाम से exercise, anti terrorism exercise Gandiv हुई थी। राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड ने आ, कुछ निम्नलिखित स्थानों पर की थी, उत्तर प्रदेश में, मध्य प्रदेश में, गुजरात में और एनसीआर रीजन में। गांडीव 22 अगस्त में की थी, ठीक है। इसके बाद बिजॉय सांस्कृतिक महोत्सव, बिजॉय सांस्कृतिक महोत्सव बेसिकली जो बांग्लादेश अपनी वर्षगांठ मना रहा था पचासवीं अपनी आज़ादी की, उसमें ये सांस्कृतिक महोत्सव हुआ था। ये कोलकाता में हुआ था, ठीक। तीन दिवसीय भारतीय सेना प्रमुख की सभा यानी इंडियन आर्मी चीफ कॉन्क्लेव, ये कहाँ पे हुई थी? न्यू दिल्ली में हुई थी, ठीक है। बस इतना ध्यान रखना काफ़ी होगा। उसके बाद डेफ एक्सपो जो है गुजरात में मेजबानी कर रहा है, आपको पता है, गांधीनगर में। उसके बाद स्वदेश निर्मित तटरक्षक जहाज Vigrah, indigenously built coast guard ship Vigrah, तो चेन्नई तमिलनाडु में राष्ट्र को समर्पित किया गया था और Larsen and Toubro ship building limited द्वारा इसको डिजाइन किया गया था। यह है indigenously built coast guard ship Vigrah. President colours मिले थे यहाँ पर किसको? आईएनएस हंसा बेस पर, आईएनएस हंसा को मिले थे गोवा में जो तैनात है। सूर्य किरण अभ्यास हम लोग करते हैं नेपाल के साथ, एक एक बार होता है नेपाल में, एक बार फिर भारत में होता है। ये हर आ, साल जो है करीब दो बार होता है, ठीक है। सूर्य किरण अभी ये उत्तराखंड में हुआ था, फिर अब नेपाल में होगा। ऑसिंडेक्स आपको पता है ऑस्ट्रेलिया के साथ हम लोग करते हैं। उसके बाद sixth S C O peaceful mission, ये रशिया ने ही ऑर्गेनाइज किया था और ये रशिया के ही ऑरेनबर्ग रीजन में हुआ था। इसमें भारतीय सेना ने भी पार्टिसिपेट किया था। Indigenously built naval warship commission की गई थी, कहाँ पर? ताइवान में। ताइवान ने अपनी indigenously built naval warship commission की थी, जिसको नाम दिया था उन्होंने तियाजांग, ताजांग, ताजियांग कहा था उसको, ठीक है। ये उनका पहला स्वदेश निर्मित नौसैनिक युद्धपोत था ताजियांग, ताइवान का। उसके बाद आकाश प्राइम का सफल परीक्षण हमने जो है उड़ीसा से किया है, ये आपको बता बता चुके हैं हम। Exercise bright star, bright star exercise Egypt में हुई थी और इसमें America, France, UK, Cyprus, Italy, Spain और पाकिस्तान ये सब शामिल हुए थे। भारत इस संयुक्त सैन्य अभ्यास का हिस्सा नहीं था, ठीक है।
ब्राइट स्टार कहाँ पे हुआ था? इजिप्ट में। पार्टिसिपेट इसमें किसने किया था? America, France, Cyprus, Italy, UK, Spain, Pakistan, India ने पार्टिसिपेट नहीं किया था। अगस्त में हम देखें तो विक्रांत, आईएनएस विक्रांत जो है, not INS Vikrant, indigenous aircraft carrier जो विक्रांत है, प्रोजेक्ट 71 के तहत विक्रांत ने अपनी पहली समुद्री यात्रा सफलतापूर्वक पूरी की थी और कोची से रवाना हुआ था, ठीक है। इंद्र नेवी 2021, इंद्र नेवी 2021 में किसने पार्टिसिपेट किया था? इसमें पार्टिसिपेट किया था आईएनएस तबर ने। आईएनएस तबर ने पार्टिसिपेट किया था। और आपको पता है इंद्र चाहे नेवी का हो, चाहे इंद्र एयर एक्सरसाइज हो, चाहे इंद्र आर्मी की एक्सरसाइज हो, हम लोग किसके साथ करते हैं? इंद्र रशिया के साथ। इंडो इंडोनेशिया का एक और पैट एक बार फिर से हुआ था यहाँ पर अगस्त में। उसके बाद अंतर्राष्ट्रीय सैन्य खेल, इंटरनेशनल आर्मी गेम्स 2021, ये अभी तक नहीं पूछा गया लेकिन पहले बहुत पूछा जाता था। इसको ऑर्गेनाइज किसने किया था? रशिया ने, बस इतना ही ध्यान रखिएगा, ठीक है। इनको वार ओलंपिक्स भी कहा जाता है ये इंटरनेशनल आर्मी गेम्स को। ऑपरेशन ब्लू फ्रीडम ये अभी शुरू किया गया था, सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री ने अनाउंस किया था डॉक्टर अंबेडकर इंटरनेशनल सेंटर नई दिल्ली से। ये ऑपरेशन ब्लू फ्रीडम ये था कि सियाचिन ग्लेशियर जो है, जो विश्व का सबसे ऊंचा युद्ध क्षेत्र माना जाता है, इसमें विकलांग लोगों की एक टीम पहुंचने वाली थी और यहाँ पर अपना फ्लैग फहराने वाली थी। तो ये था ऑपरेशन ब्लू फ्रीडम, ठीक है, operation blue freedom. Zayed Talwar, Zayed Talwar Abu Dhabi में हुआ था और भारतीय नौसेना और अबू धाबी की नौसेना ने पार्टिसिपेट किया था इसमें, ठीक है, जायद तलवार 2021 में। ये राफेल विमान का दूसरा स्क्वाड्रन कहाँ पे आया था? ये हासीमारा एयरबेस में आया था, पश्चिम बंगाल में। इसके बाद भारतीय तिब्बत सीमा पुलिस बल ने महिला अधिकारियों को अपने कॉम्बैट ऑफिसर्स के रूप में शामिल किया था, दो विमेन प्रकृति और दीक्षा को। तो ये थोड़ा सा ये न्यूज़ चर्चा में आई थी, इस वजह से इसको आप ध्यान रख सकते हैं। अल मुहैद अल हिंदी, ये सऊदी अरब के साथ हमने पहला अपना अभ्यास किया था, पहला संयुक्त नौसेना अभ्यास था सऊदी अरब के साथ, और I N S Kochi ने इसमें पार्टिसिपेट किया था और ये पूछा भी गया हमसे अभी पेपर में। Al Muhaid Al Hindi. Heritage coastal port पर कॉल करने वाला पहला इंडियन नेवी शिप बना था आईएनएस खंजर। आईएनएस खंजर ओडिशा के गोपालपुर में जो हेरिटेज तटीय बंदरगाह है, इस पर कॉल करने वाला भारत का पहला नौसेना जहाज बन गया है, ठीक है। पचहत्तरवीं वर्षगांठ जो हम आज़ादी की मना रहे हैं, उसके तहत हम ये कई सारे ऐसे ऐतिहासिक काम कर रहे हैं। तो दो दिवसीय यात्रा का आयोजन किया गया था। आईएनएस खंजर गया था ओडिशा के गोपालपुर के हेरिटेज तटीय बंदरगाह पर। तो इससे आपको ये भी पता चलता है कि भारत में हेरिटेज तटीय बंदरगाह कहाँ पर है, तो ये ओडिशा के गोपालपुर में, ठीक। उसके बाद कोंकण एक्सरसाइज इंग्लिश चैनल में हुआ था, हम लोग किसके साथ करते हैं? यूके के साथ करते हैं, आपको पता है। दुनिया का सबसे ऊंचा mobile air traffic control tower ये खोला गया था लद्दाख में, ठीक है। दुनिया का सबसे ऊंचा mobile air traffic control tower Ladakh में खोला गया था। निर्भय मिसाइल का सफल परीक्षण, ये इंडिजिनसली टेक्नोलॉजी से लैस क्रूज मिसाइल है, ठीक है। तो ये क्रूज मिसाइल निर्भय, इसका सफल परीक्षण ओडिशा से किया गया। जज्बा एक तिरंगा एक रिले मैराथन हुआ था कहाँ पर? जम्मू कश्मीर में। सी कैट एक्सरसाइज सिंगापुर में हुई थी और इसमें साउथ ईस्ट एशिया कॉपरेशन और इससे जुड़े मेंबर्स पार्टिसिपेट करते हैं। और basically इसमें पार्टिसिपेट अगर किसने किया अगर देखें तो यूएस की नेवी ने किया, इंडियन नेवी ने।
इसके बाद Indo India Kazakhstan joint exercise, ये काजिंद नाम से कजाकिस्तान में हुई थी। सशस्त्र बलों के महिला पर्वतारोहण दल ने माउंट मणिरंग पर जो है तिरंगा फहराया था हिमाचल प्रदेश में। All women tri services mountaineering mountaineering team ने हिमाचल प्रदेश के माउंट मणिरंग में जो है आज़ादी के अमृत महोत्सव के एक भाग के रूप में राष्ट्रीय ध्वज फहराया था, ठीक। इसके बाद इंद्र एक्सरसाइज हम लोग रशिया के साथ करते हैं, आपको पता है। डिफेंस इंडिया स्टार्टअप चैलेंज ये ऑर्गेनाइज किया गया था अगस्त 2021 में, बस इतना ही जरूरी है आपके लिए। संयुक्त नौसैनिक अभ्यास जायर अल बहर, जायर अल बहर का दूसरा संस्करण था। जायर अल बहर हम किसके साथ करते हैं? कतर के साथ करते हैं, ठीक है, Qatar. Hindustan double two eight विमान, हिंदुस्तान 228 एयरक्राफ्ट का टेस्ट ये कानपुर में हुआ था, ठीक है, तो इस वजह से बस इसको ध्यान रखिएगा कि इसका टेस्ट कहाँ पे हुआ था, कानपुर में। India pavilion inaugurated at army 2021, army 2021 नाम से रशिया में ये जो आपका सैन्य तकनीकी फोरम का आयोजन हुआ था, इसमें इंडिया की तरफ से भी पवेलियन यहाँ पे लगाया गया था, ठीक है। तो ये आपका अंतर्राष्ट्रीय सैन्य और तकनीकी फोरम आर्मी 2021 का इनॉग्रेशन किसने किया या फिर किसने उद्घाटन किया, किसने अध्यक्षता की है अगर पूछे तो इसका आंसर रशिया होगा। जुलाई में आखिरी में हम देखेंगे भारत का पहला स्वदेशी ड्रोन रक्षा गुंबद, India first indigenously developed drone defence dome, इसको बनाया था ग्रेने रोबोटिक्स करके हैदराबाद में एक स्टार्टअप है उसने, और इसका नाम रखा गया था इंद्रजाल, इंद्रजाल, ठीक है। इसके बाद एस फाइव हंड्रेड वायु रक्षा प्रणाली का परीक्षण, air defence missile missile air defence system जो एस फाइव हंड्रेड है ये भी रशिया को बिलोंग करता है। राफेल ने किया सी ब्रेकर ए आई मिसाइल का अनावरण, तो सी ब्रेकर मिसाइल प्रणाली का अनावरण किसने किया था? ये रशियन नहीं किया था, यहाँ पे कैच है, ये इसराइल ने किया था, ठीक है, इसराइल ने। Long range autonomous precision guided missile system sea breaker ये बिलोंग करता है इसराइल को। हमारे army chief M M Naravane 5 से 8 जुलाई के बीच ब्रिटेन और इटली की यात्रा पर गए थे। वहाँ पर कैसिनो नगर इटली में भारतीय सेना का एक स्मारक का उद्घाटन उन्होंने इटली में किया था, कैसिनो नाम की जगह पर। दसवां पनडुब्बी रोधक युद्धक विमान P eight I, P eight I जो है ये basically anti submarine warfare aircraft है। ये US based air aerospace company जो है बोइंग, ये इंडिया को सप्लाई करेगी, ठीक है। ये एग्रीमेंट हुआ था काफ़ी पहले 2009 में, और बोइंग से जो है प्राप्त भी हो गए हैं। दसवां ये पनडुब्बी रोधी युद्धक विमान पी एट आई ये मिल गया है बोइंग की तरफ से इंडिया को। इटालियन नेवी के साथ एक अभी अभ्यास किया था इंडिया ने मेडिटेरेनियन सी में, और इसमें पार्टिसिपेट किया था I N S तबर ने, ठीक है। एक ट्राइलेटरल एक्सरसाइज हुई थी हिंद महासागर में, भारत, श्रीलंका और मालदीव ने की थी, ठीक है। T T X two thousand twenty one इसको बोला गया था। बीटा टाइटेनियम एलॉय या बी डी आर डी ओ ने दिखाया था जुलाई 2021 में कि इसका यूज़ वो लोग करेंगे, ठीक है, एयरोनॉटिकल यूज़ में। कटलास एक्सप्रेस ये पता है आपको, ये पिछले साल पेपर में भी आया था, इस बार पूछे जाने की संभावना वैसे नहीं है। उसमें पूछा गया था कि कटलास एक्सप्रेस में किसने भाग लिया था भारत की तरफ से, तो उसका आंसर क्या था, I N S तलवार था।